प्रेज the Lord. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए। एक और दिन परमेश्वर ने हम सबके जीवन में जोड़ दिया, हम परमेश्वर को कोटि-कोटि धन्यवाद दें। एक नया संदेश लेकर मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। और आज का जो संदेश है वो धन्य लोगों के विषय में है, धन्य लोग, और वो भी प्रकाशितवाक्य से। प्रकाशितवाक्य में सात लोगों को धन्य कहा गया है। वो कौन लोग हैं? और पूरी बाइबल में बहुत जगह लिखा है धन्य, धन्य है वे लोग, धन्य हो तुम, धन्य धन्य धन्य। जैसे कि भजन संहिता एक अध्याय में लिखा धन्य वो पुरुष जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता। और भी बहुत सारी जगह ये धन्यवादियाँ लिखी हुई हैं। तो आज हम प्रकाशितवाक्य से जानेंगे वो सात लोग कौन हैं जिसे प्रकाशितवाक्य में धन्य कहा गया है। कितनी बड़ी बात है ये। हो सकता है कि उसमें से आप भी एक हों। तो बने रहिएगा मेरे साथ। और मैं एक बात और बता दूं कि जो सात का जो अंक है वो बाइबल में बहुत जगह प्रयोग में लाया गया है, बहुत जगह से यूज़ किया गया है। और सात का जो अंक है वो संपूर्णता को दर्शाता है, संपूर्णता को दर्शाता है। तो इसी संदर्भ में आज हम बातचीत करेंगे सात लोगों के बारे में प्रकाशितवाक्य में जो है। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि पूरा संदेश सुनिए और इसे शेयर भी कीजिए ताकि और भी लोग इन भेद की बातों को जान सकें। Praise the Lord. मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है True Pearls. आज उसमें एक सवाल है कि मूसा ने एक जगह का नाम रखा था यहोवा निस्सी, वो कौन सी जगह थी और क्यों मूसा ने उस जगह का नाम यहोवा निस्सी रखा? अगर आप जानते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में लिख दीजिए, यदि नहीं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर आपको आज के Video का लिंक मिलेगा, उसे क्लिक कीजिए और पंद्रह सेकंड में जान लीजिए कि वो कौन सी जगह थी और वो क्या वजह थी जिसकी वजह से मूसा ने उस जगह का नाम यहोवा निस्सी रखा। Praise the Lord. मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए, जिद है सच को फैलाने की। Praise the Lord. एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के वचन को मैं शुरू करना चाहता हूँ। आइए मेरे साथ प्रार्थना में शामिल हो जाइए। जीवित और महान दयालु पिता परमेश्वर, तेरा धन्यवाद, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी बड़ाई करते हैं प्रभु आज का दिन दिखाने के लिए। विनती करता हूँ प्रभु जी, आज के वचन को शेयर करने मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर, मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे प्रभु, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ प्रभु जी। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानियां, दुख, तकलीफें, तफरके, लड़ाई झगड़े, मनमुटाव घरों से दूर कर प्रभु जी। और प्रभु जो भी भूत प्रेत, जादू टोने, तंत्र मंत्र, बीमारियां, भटकती आत्मा, शराब बंधन पाप तेरे बच्चों को सताते हैं, उन्हें भी प्रभु मैं तेरे सामर्थ्य नाम के द्वारा दूर करता हूं प्रभु।
प्रभु जी, जिन घरों में संतान नहीं है प्रभु, उन्हें संतान की आशीष दे प्रभु जी। जिन घरों में नशा है, बेरोजगारी है, कर्जे हैं, असाध्य रोग हैं प्रभु जी, उन्हें भी दूर कर, ताकि प्रभु तेरे बच्चे गवाही दे सकें कि प्रभु यीशु मसीह ने हमारे जीवन में बड़ा काम किया है। धन्यवाद देता हूं प्रभु, तूने मेरी प्रार्थना को सुन लिया। प्रभु यीशु के नाम से मांगता हूं, आमीन। Praise the Lord. तो आइए आज के संदेश को हम शुरू करेंगे। हाँ, प्रकाशितवाक्य के साथ वो धन्य लोग जिनका जिक्र प्रकाशितवाक्य में एक अध्याय से और बाईस अध्याय तक का किया गया है। एक अध्याय से बाईस अध्याय तक, बाईस अध्याय हैं प्रकाशितवाक्य में, और उसमें सात बार धन्य शब्द को यूज किया गया है। तो वो कौन-कौन से लोग हैं? तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि परमेश्वर उन लोगों को धन्य कहता है जो उसकी दृष्टि में सही होते हैं, खरे होते हैं, धर्मी होते हैं। लेकिन कुछ विशेष बातें प्रकाशितवाक्य में बताई गई हैं, उनको जानना मेरे लिए और आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो आज उन्हें हम जानेंगे। कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी आज के इस वचन को मैं समाप्त करूं, और सब कुछ मैं यहाँ लिखता जा रहा हूं क्योंकि मुझसे शिकायत की गई है। मेरे जो सब्सक्राइबर हैं, मेरे अजीज़, उन्होंने कहा है कि जो फ़ोन में जो शब्द हैं छोटे होते हैं, तो मैं पूरे स्क्रीन पर उसको आज दिखाने का प्रयास करूंगा। आप उसे देखिए, मेरा चेहरा ना आए कोई बात नहीं, मेरी आवाज़ ज़रूर आएगी आपको, लेकिन आपको पूरे वर्ष पूरे स्क्रीन पर मिलेगी। तो आइए शुरू करते हैं आज के संदेश को। तो सबसे पहला जो शब्द है धन्य, वो आया है पहले अध्याय में। हम देखेंगे प्रकाशितवाक्य एक अध्याय और उसके तीसरे पद को, ठीक है। यहां पर लिखा है, धन्य है वह जो इस भविष्यवाणी के वचन को पढ़ता है और वे जो सुनते हैं और इसमें लिखी हुई बातों को मानते हैं, क्योंकि समय निकट आया है। धन्य किसको बताया गया सबसे पहले? इस भविष्यवाणी की पुस्तक यानी कि प्रकाशितवाक्य के वचन को पढ़ने वाले को धन्य बताया गया है। और फिर लिखा है, और वो जो इसको सुनते हैं, ये नहीं कि इग्नोर कर देते हैं, बाइबल बंद करके बैठ जाते हैं, इधर उधर ध्यान भटकाते हैं, नहीं, जो इसको सुनते हैं। तीसरी बात है, और जो इसमें लिखी हुई बातों को मानते हैं कि हाँ ये सच है, ये सच है। और लिखा है क्योंकि समय निकट आया। ये सबसे पहला धन्य, धन्य वचन है उस व्यक्ति के लिए जो इस पुस्तक की भविष्यवाणी को पढ़ता है। पढ़ने वालों के लिए ये वचन धन्य साबित करता है उस व्यक्ति को, उस मनुष्य को, चाहे वो स्त्री हो, पुरुष हो, बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, कोई भी हो, जो इसे पढ़ता है प्रकाशितवाक्य को, वो परमेश्वर की दृष्टि में धन्य है। Praise the Lord.
दूसरा वचन है चौदह अध्याय में, एक अध्याय के बाद सीधे चौदह अध्याय में हम आते हैं, तो वहां पर तेरह पद में देखिए क्या लिखा है। यहां पर इस प्रकार से लिखा है, और मैंने स्वर्ग से ये शब्द सुना कि लिख, जो मुर्दे प्रभु में मरते हैं वे अब से धन्य हैं। जो मुर्दे प्रभु में मरते हैं वे अब से धन्य हैं। आत्मा कहता है हाँ, क्योंकि वे अपने परिश्रमों से विश्राम पाएंगे और उनके कार्य उनके साथ हो लेंगे। जो प्रभु में सो जाते हैं। थिस्सलुनीकियों में भी लिखा है चार अध्याय तेरह पद में कि जो प्रभु में सो गए हैं, यानी कि सो जाने का मर्द मतलब जो है बाइबल में वो है मर जाना, डेड हो जाना, क्योंकि एक संसारिक कहावत भी है कि सोया जो है वो मरा बराबर होता है। तो यहाँ पर लिखा है कि धन्य वो लोग हैं जो प्रभु में मर गए हैं, जिन्होंने यीशु मसीह को ग्रहण करके अपना जीवन समाप्त कर लिया, या उनको अकस्मात मृत्यु आ गई, या प्रभु की तरफ से कैसे भी वो प्रभु में जो गुजरे हैं उन लोगों को धन्य कहा गया है। प्रभु को एक्सेप्ट किया, प्रभु को ग्रहण किया, उस पर विश्वास किया, अपना जीवन उसके हाथों में दे दिया, पश्चाताप किया, बपतिस्मा लिया, और उसके बाद जब उनका जीवन समाप्त हो गया तो ऐसे लोगों को प्रकाशितवाक्य बताता है कि वो तो धन्य हैं जो प्रभु में सो गए हैं। Praise the Lord. पहली बात ये थी कि जो प्रकाशितवाक्य की पुस्तक को पढ़ता है वो धन्य है। दूसरी बात, जो प्रभु में सो गए हैं वो धन्य है। तीसरी बात, इसी में सोलह अध्याय और उसका पंद्रह पद, यहां लिखा है, देख मैं चोर की नाई आता हूं, धन्य वे है जो जागता रहता है। प्रभु यीशु मसीह के शब्द है ये। वो कहते हैं कि देख मैं चोर की नाई आता हूं, धन्य वे है जो जागता रहता है और अपने वस्त्र की चौकसी करता है कि नंगा ना फिरे और लोग उसका नंगापन ना देखें। यीशु मसीह कहते हैं कि देख मैं चोर की नाई आता हूं, धन्य वो है जो जागता रहता है। जागने का मतलब ये नहीं कि रात रात को जग रहे हैं, आंखें खोलकर बैठे हैं, वो जागना नहीं। अंदर से आत्मिक जागरूकता, वचन में अपने आप को परिपक्व कर लेना, प्रार्थना में लगे रहना। यीशु मसीह जब गतसमनी बाग में गए प्रार्थना करने, उन्होंने बाहर चेलों को छोड़ दिया। जब वापस आकर देखा तो वो सो रहे थे। यीशु मसीह ने कहा, उठो, प्रार्थना करो ताकि परीक्षा में ना पड़ो। जागते रहो और प्रार्थना करते रहो। ये प्रभु यीशु मसीह की आज्ञा है। तो धन्य कहा गया है उन लोगों को जो जागते हैं। Praise the Lord.
चौथा जो वर्ड है धन्य का, वो है 19 अध्याय में। 19 अध्याय में देखिए 9 पद में यहां लिखा है, और उसने मुझसे कहा लिख ले कि धन्य वे हैं जो मेमने के ब्याह के बोझ में बुलाए गए हैं। फिर उसने मुझसे कहा ये वचन परमेश्वर के सत्य वचन है। कौन है धन्य लोग? जिन्हें मेमने के विवाह में बुलाया गया है, जिनको बुलाहट, जिनकी बुलाहट है, जिन्हें प्रभु ने बुलाया है अपने पास, वो लोग धन्य लोग हैं। यहाँ लिखा है, और उसने मुझसे कहा ये लिख ले कि धन्य वे हैं जो मेमने के ब्याह में, ब्याह के भोज में बुलाए गए हैं। चौथी बात मैंने आपको बताई। सबसे पहले मैंने आपको बताया जो भविष्यवाणी की पुस्तक को, प्रकाशितवाक्य की पुस्तक को पढ़ता है वो धन्य है। दूसरा मैंने आपको बताया जो प्रभु में मरते हैं वो धन्य है। तीसरा मैंने आपको बताया जो जागते रहते हैं वो धन्य है। और चौथा मैंने आपको बताया है कि जिन्हें परमेश्वर ने बुला लिया है वो लोग धन्य लोग हैं। पांचवा जो धन्यवादी है वो 20 अध्याय में है, अगले ही अध्याय में। अभी 19 की 9 पढ़ी है मैंने, अब 20 की 6 आयत में देखेंगे क्या लिखा है। यह लिखा है, धन्य और पवित्र वो है जो इससे पहले पुनरुत्थान का भागी है। धन्य और पवित्र वो है जो इस पहले पुनरुत्थान का भागी है, ऐसों पर दूसरी मृत्यु का कुछ भी अधिकार नहीं, पर वे परमेश्वर और मसीह के याजक होंगे और उसके साथ हजार वर्ष तक राज्य करेंगे। जो पहले पुनरुत्थान के भागी हो जाएंगे जब प्रभु यीशु मसीह आएगा और जब वो जी जाएंगे और प्रभु यीशु मसीह के दाहिने हाथ पर खड़े किए जाएंगे, उन लोगों के विषय में लिखा है कि वो धन्य लोग हैं जो पहले पुनरुत्थान के भागी हो जाएंगे। Praise the Lord. ये पांचवा पॉइंट मैंने आपको बताया है। छठा है 22 अध्याय के सातवें पद में, और 22 अध्याय में ही दो बार आई है ये बात, 7 और 14 पद में। 7 पद को पढ़ूंगा पहले मैं। यहाँ लिखा है कि देख मैं शीघ्र आने वाला हूं, धन्य वे है जो इस पुस्तक की भविष्यवाणी की बातें मानता है। पहले पद में हमने पढ़ा था 1 के 3 में कि जो इस भविष्यवाणी की पुस्तक की बातों को पढ़ता है, यहां पर लिखा है मानता है। लिखा है 22 अध्याय 7 पद में, देख मैं शीघ्र आने वाला हूं, धन्य है वे जो इस पुस्तक की भविष्यवाणी की बातें मानता है। ये धन्य होते हैं वो लोग जो इस बातों को सच्चा मानते हैं और एक भय अपने अंदर लेकर चलते हैं कि ऐसा अब होने वाला है, और अपने जीवन को बदलने का पूरा पूरा प्रयास करते हैं, परमेश्वर के सम्मुख बने रहते हैं, प्रार्थनाएं करते हैं और लोगों को भी जागरूक करते हैं कि देखो प्रकाशितवाक्य की भविष्यवाणियां पूरी होती चली जा रही हैं। Praise the Lord. आखिर में 14 पद मैंने आपको बताया था अभी कि बाईस, 22 अध्याय में ही दो बार धन्य लिखा गया है, पहले 7 पद में, फिर अब 14 पद में लिखा है धन्य वे हैं जो अपने वस्त्र धो लेते हैं।
क्योंकि उन्हें जीवन के पेड़ के पास आने का अधिकार मिलेगा और वे फाटकों से होकर नगर में प्रवेश करेंगे। कौन सा नगर है? वो नया यरूशलेम, वहां पर हम प्रवेश करेंगे। और लिखा है यहाँ पर, धन्य वो हैं जो अपने वस्त्रों को धो लेते हैं। वस्त्र मतलब जो हमारा जो जीवन है, हमारा जो हमारी जो आत्मा है, हम उसे पवित्र कर लेते हैं। अपने शरीर को, अपनी जुबान को, अपने मन को, अपनी दृष्टि को, अपने चाल चलन को, अपने चरित्र को, अपने व्यवहार को हम पवित्र कर लेते हैं, धो लेते हैं। किससे? प्रभु यीशु मसीह के पवित्र लहू से। जब हम धो दिए जाते हैं, क्योंकि प्रभु ने अपना बेशकीमती लहू बहाकर हमारे पापों को धो डाला। Praise the Lord. तो ये सात धन्य लोग मैंने आपको बताए हैं। फिर से मैं आपको रिपीट कर देता हूं। सबसे पहले प्रकाशितवाक्य एक अध्याय और उसके तीन पद में जो इस भविष्यवाणी की पुस्तक को पढ़ता है। दूसरा चौदह अध्याय के तेरह पद में जो प्रभु में मरते हैं। तीसरा है सोलह अध्याय के पंद्रह पद में जो जागता रहता है। चौथा है उन्नीस अध्याय के नौवें पद में जो बुलाए गए हैं। पांचवा है बीस अध्याय के छह पद में जो पहले पुनरुत्थान के भागी होंगे। छठा है बाईस अध्याय के सातवें पद में जो इस भविष्यवाणी की पुस्तक को मानता है। और आखिरी बाईस अध्याय का चौदह पद जो अपने आप को पवित्र कर लेता है, यानी कि अपने वस्त्रों को धो लेता है। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि आज आपने कुछ नया सीखा है तो जरूर कमेंट्स बॉक्स में लिखिएगा, मेरी हौसला अफजाई कीजिए और इस वचन को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सके। Praise the Lord. True Pearls में आज का सवाल है कि मूसा ने किस स्थान का नाम यहोवा निसी रखा? वहां पर ऐसी क्या घटना हुई थी कि उसने वहां का नाम यहोवा निसी रख दिया, जिसका अर्थ है? तो इसका जवाब अगर आप जानते हैं तो उसे कमेंट्स बॉक्स में लिख दीजिए, अगर नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका जवाब मिल जाएगा, लिंक मिलेगा आज के वीडियो का, उसे क्लिक कर दीजिए और आपको चौदह सेकंड में, पंद्रह सेकंड में इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। Praise the Lord. मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए, जिद है सच को फैलाने की। यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए, नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचेगा, नया वीडियो नई जानकारी तुरंत आपके पास पहुंचेगी। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझसे ज़रूर बातचीत कीजिए। Praise the Lord. आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और खोजिए इन सात धन्यवादियों में से कि इनमें से आप कौन से वाले हैं। Praise the Lord. परमेश्वर आप सबको आशीष दे।